नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे खास शो चार का चक्र रिव्यू में जरा कलपना शुरू कीजिए सावन का महीना चल रहा है बारिश भी पूरे देश में हो रही है लेकिन बच्चे क्या इस सावन के महीने को और बारिश के पानी को और कागस की कश्टी को महसूस कर पा रहे होंगे क्या भारत वाके डिजिटल हो गया है क्या भारत में एजुकेशन पूरी तरह से ऑनलाइन हो गई है या फिर हमने कोई इंफ्रेस्ट्रक्चर इससे पहले एजुकेशन था बनाया ही नहीं तो कोविट काल में संकर जब खरों में कैद रहने का गया तो स्कूलों की चौकट पर जाने के लिए बच्चे तरह से रह गए लेकिन अब तो करीब एक बरस और पांस महीने बीच चुके हैं और इतनी लंबी लंबे ही ज़रा कलपना खीचिये इस देश में कितनी बड़ी तादाद में बच्चे खरों में भी कैद रहे और अभी भी क्योंकि हमारे पास कोई इंफरेस्ट्रक्ट्टर नहीं है हमने कभी ध्यान भी नहीं दिया कि किसी भी मुश्किल वक्त में प्रोचकोल की तहट बच्चों का विकास कैसे और किस दिशा में पोना चाहंगे इसके लिए हमारे पास बजट भी रही है बच्चों के 17 महीने बीट गए और भू भी ऐसे मौके पर जब भारत सरकार की और बच्चों का उलास बच्चों का उत्सा और बच्चों की जिन्दगी जीने के तरीकों को कूछ में पिरोया गया यौरप के कई देश भारत में समाजाएं इतनी बड़ी तादात में यहां के बच्चे स्कुन जाते हैं लेकिन सब चीजों पर ब्रेक लग चुका है हमने कोई इंफ्रस्ट्रक्चों जब जबलत ही नहीं किया जिसका हम जिक्र कर रही है हमें लगता है कि आज बहुत प्राई बातों को जानने की जरूरत है पहले तो यही समझे कि देश में 25 करोड बच्चे स्कुन जाते हैं 25 करोड बच्चों की तादात को छूटी मूटी नहीं कूटी लेकिन इस दौर में स्कूल जाती नहीं सकते हैं क्योंकि पोविड महामारी का जर है और बार बार इस सवाल हरत की जिकर ही नहीं दुनिया के कई देशों में भी बूचा कि बच्चों को जब ठीके लग जाएं उसके बाद ही स्कूल के दर्वाजे खुल जाएं लेकिन भारत जैसे देश में यहां पर विधान सवा भी सचती है संसत भी सचती है सिनेमा हॉल में लोग जाकर सिनेमा भी देख सकते हैं जिम भी खुल सकते हैं लेकिन इज्रेश के अंदर में अलग-अलग सा उल्लास चाहे वो धर्म का हो या सियासत का हो सारे दर्वाजे खुल गए लेकिन स्कूल कैसे खुलने हैं हमने इस पर नहीं सोचा तो आज बात चार के चक्रियों में इसी पर होगी कि तालीम आंधी में बच्चों के भविश्य पर आखिर संकच क्यों है इस रिपोर्ट देखिए कोविट महमारी का सबसे गहन प्रभाव देश की सिक्षब व्यवस्ता के संचालन को लेकर दिखा जो मानव संसादन के निर्मान के साथ की युवा भारत की सामराथ में से चुड़ा हुआ है महमारी के चलते स्वास्ते सुरक्षा के नजरिये से तत्कालिक कदम के रूप में सैश्ट्रिक संसानों को प्रत्यक्ष भौतेक संचालन से मना कर दिया गया पिर्तक्षा की पढ़ाई और परिक्षाय जहां भी संभवती ओनलाइन के मांध्यम से शुरू की गई करीब डेर साल से ये सब जारी है इसमें शक नहीं कि सामाजेक और भावनात्मक विकास के लिए शिक्षा केंद्र में शात्र की भौतेक उपस्तिती महत्वून होती है पर महमारी के चलते स्कूल की सूरत ही बदल गई तमाम शात्र ओनलाइन प्रवेश, ओनलाइन शिक्षा और ओनलाइन परिक्षा को अधीन हो चले शिक्षा शात्र और अध्यापक से भौतेक रूप से दूर तो हुए ही उनके विकल्प में मुबाईल या लैपटॉप की स्क्रीन पर लगातार खंटो बैढ़ने से परिशानियां भी बढ़ने लगी सच तो ये है कि शिक्षा पाने का प्रेणादाई अनुभव खतम सा होने लगा है अभी फिलाल पैरेंस स्कूल पे उनके बच्चे को भेज रहे है कि नहीं बेज रहे हैं नहीं हमेरे स्कूल में ऐसे 60 परसंट बच्चे आ रहे हैं और पैरेंस में थोड़ा सा दरतों हैं लेकिन दरने की कोई जरूरत नहीं तीसरी वेवाएगी ऐसा सुनने में आया है अभ हमेरी स्कूल में तो पूरी तरह से पूरी सुरक्शा रहा हैं इसलिए अभी 60 परसंट बच्चे तो आ रहे हैं अब किस प्रेकार सुरक्षा व्यवस्ता ही गई है यह? स्कूल में बच्चों के लिए पूरी सुरक्षा व्यवस्ता है, जो बच्चे गेट में आते हैं तो उनको सैनिटाइज करते हैं, फिर बाद में उनके क्लास में जाते हैं तो फिर वहां भी उनका एक मेंच भी एक ही बच्चे को बिठाते हैं और थर्मल गन चेकिंग भी हो र बच्चे के लिए अगर फ्यूर कमे लीहंशे मिलिए और आधे लिजोचे करोन जाएक дальше हैं लाद मेंगे सक्कतीैज करना की तिस्षरी लेट आएगी और काफी परेंसों मैं इस विए सभी कॉल में अभी फिलाल जो संख्या है काम आ रही है किल वह फिलाल आ रहा है पढ़ने के लिए लेकिन जिस प्रेकास से जो कामेश्वा स्कूल है उनकी जो फ्रक्र वेवस्ता है उनमें जब एंटर होते जो बच्चे उनको सैनिटाइज किया जाता है जो अंदर जाते बच्चे तो उनको एक ही क्लास में एक बेंच पे एक ही बच्चे को बिठाया जाता है इस प्रकार से जो सोशल डिस्टेंस से पालन किया जाता है जो कामेश्वार्टी स्कूल है वो काफी जो कोरोना गाइड लाइन है उनका पूरा पालन कर रहे हैं दरसल ओनलाइन के माध्यम पर ओनलाइन कक्षा की प्रकती में अध्यापक शात्र के बीच होने वाली असंभाविक और असहज प्रक्रिया होती है उसमें विद्यार्थी की सक्रिय, भागितारी और शिक्षक द्वारा दिये जाने वाले फीडबेक प्रमित होते हैं लेहाजा विद्यार्थी की प्रतिभा को प्रदर्शित करने के अफसर पर कम होते जाते हैं वहीं वास्तिक परिस्तितियों में शिक्षक के समक्ष विद्यार्थियों की पस्तिती होने में अनुसाशन के अप्धास की भी अफसर मिलता है इससे एक सामाजिक परिस्तिती बनती है जो कत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से नेतिकता का पाठ पढ़ाती है इसके उलत ओनलाइन कच्छा में कोताही की गुंजाईश ज्यादा हो गई है इन सब से सिक्षा की सुईक्रिट वई भाशा, धाचा और प्रक्रिया ही बदल गई वरहाल ये तक्नीकी बदलाव सिर्फ दिलिप्री के तरीके से ही नहीं जुड़ा है बलकि दुन्या और खुद से जुड़ने और अनुभव करने के नसर के सिमिल जुड़ा हुआ है सीखने की प्रक्रिया को कम्प्यूटर के कीबूर को अपरेट करने तक सीमित करना विद्याद्यू को सीखने शैलियों में विदिविता को भी अन्देखी कर रहा है आज एक बंदा बंदा आया तकनीक नियंतरित भाचा उनके उपर खुद दिया गया है उसी में बंद कर ही उनका सीखना पढ़ना हो रहा है ऐसा करनी सुनती कलपना शीलता प्रियोग और सर्जन के अफसर पर एक तरह से प्रहेंड लग गया है इन सब के भी सूचना ही ग्यान और अनुभव का परियाय पंती जारा की है हाला कि ऐसे आशावादी लोग भी हैं जो अब ये विश्वाश करने लगे हैं कि भाविश्य में सब कुछ ऑन्लाइन पुछाएगा वो उसे ही एक मातों विकल्प मान बैच और देखा जाए तो एक गल्पना दूर ही है इस तरह की सोच शिक्षा को उसके मुख्य प्रयोचन से दूर ले जाने वाली है देखना है कि नई शिक्षा नीटी का मसौदा कार्विर्भूत में किस तरह व्यवथारिक धरातल पर उतरता है सबसे जरूरी है कि शिक्षा की आधार सरंचना वे निवेश्च किया जाया और कुरोना जाएगा पर सिक्षा का स्वरोत पहले जैसा नहीं रह जाएगा और उस इस्तिती के लिए तैयारी जरूरी है दिल्ली के स्कूल खुले गया भी नहीं ये सवाल स्टूरेंट्स और पेरेंट्स की दिमाग में खूँ रहा है ज्यादा ता पेरेंट्स का मानना है कि अभी स्कूल नहीं खुलने चाहेए मगर छूटे बच्चों के लिए स्कूल अभी बंद रखना ज़रूरी है कई पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चों को वेक्सीन लगने के बाद स्कूल खुले जाए तो कई का कहना है कि अभी चल रहा वेक्सिनेशन ही कम से कम 80 प्रतिशत तो हो वहीं दिल्ली सरकाद स्कूल खोलने के बारे में विचार कर रही है और उनसे दिल्ली के पेरेंट्स टीचर से सला भी मांग रही है मगद कोवेट की दूसरी लहर में विगरते खालात देखने के बाद पेरेंट्स जरे हुए हैं इसकूल खोलेंग या नहीं सबाल खोले का दिल्ली पेरेंट्स एसोसियेशन ने एक ऑनलाइन पोल भी कराया था इसमें अब तक का रिजल्ट कहता है कि 85 फीजदी से उपा पेरेंट्स नहीं चाते कि अभी स्कूल खुले एसोसियेशन की प्रेजिडेंट अपराजिता गौतम कहती है कि कोरोना की 30 लहर को देखते हुए सभी स्कूलों को खुलना बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है क्योंकि दूसी लहर में स्वास्ते सुविधाओ के अभाब को भी सभी ने देखा उपर से सभी बच्चों की वैक्सीन भी नहीं आई है और अगर फिर भी सरकार स्कूल खुलना चाहती है तो पहले कोर्ट में बच्चों के स्वास्ते की सारे जिम्मेदारी उठाने कोले का शपत पत्र दे और इसे सारवजने करे और अभी भाब को की राय वोट के जरीए मागे अभी जैसे जो इंटरनेशनली भी ट्रेंड देख रहे हैं कि थर्ड वेव आएगी थर्ड वेव आएगी तो जब तक वैक्सिनेशन प्रॉसेस कम्प्लीट नहीं हो जाता हम अभी बच्चों के साथ रिस्क नहीं लेना चाहएंगे हम लोगों ने एक नए किसम के टीका बच्चों के जो टीके लगते हैं वैक्सिन लगती है एक नए किसम के टीके की शुरुआत की है अभी तक दिल्ली में बारा बिमारियों के लिए टीके बच्चों को लगाये जाते थे आज से ये निमोनिया के लिए टीका लगाया जा रहा है पान साल से कम उम्मर के बच्चे निमोनिया की वज़े से बच्चों की मृत्यू हो जाया करती थी अब ये वैक्सिन लगने से जो नया किसम का वैक्सिन आया है इससे निमोनिया की वज़े से बच्चों की मृत्यू नहीं हुआ करेगी ये वैक्सिन केवल निमोनिया नहीं निमोनिया, मैनेंजाइटेस, कई सारी बिमारियों से बच्चों को प्रोटेक्ट करेगा अभी पहला इंजेक्शन आज हमने लगाया है और दिल्ली में इस तरह के 600 सेंटर्स हैं पूरे दिल्ली के अंदर जहां पे वैक्सिन लगते हैं बच्चों के तो अब ये सभी कल से सभी 600 सेंटर्स पे लगने चालू हो जाएंगे हाला कि स्कूलों का कहना है कि अब धीरे-धीरे करके स्कूल खुलने चाहिए रोहिनी के मांट आबू स्कूल की प्रिंसिपल जोती अरोडा कहती हैं कि स्कूल खुलने तो चाहिए लेकिन छोटे-छोटे गुरुप में स्टूरेंट्स को बुला कर और सक्ती से कोवेड असर पड़ रहा है और उनका समाजी करन भी अभी नहीं रहा और इसी वज़ा से वो जिद्धी चिड़्चड़े हो गए हैं हाला कि कौन सी एज के लिए स्कूल खुलना चाहिए इस पर एक्सपर्ट्स की राय लेनी बहुत जरूरी है मगब पेरिंट्स दर और उल्चन में हैं दरसल पिछले बार भी जब स्कूल खुले थे तो कई स्कूल तो कल्चरल फंक्शन के लिए भी बच्चों को बुलाने लगे थे और अगर सरकार स्कूलों की निग्रानी कर सकती है तभी स्कूल खुले जाएंगे वहीं बता दें कि आपको पहले से ज्यादा आबादी का वैक्सिनेशन तो को ही कया है लेकिन इंडोनेशिया में पच्चे कोविट से अभी भी मर रही है यूएस में तो डेल्टा पेरियंट बच्चों को संक्रमित कर रहा है ऐसे में रिस्क लें तो ले कैसे वहीं एक्सपर्ट का कहना है कि अगस सितंबर में 30 लहर आईगी और सरकार को पेरेंट्स के पूल के हिसाब से नहीं बलकि साइन्टिफिक तरीके से फैसला लेना चाहिए बच्चों से परिशान कई पेरेंट्स और इसने कोविट की परवा नहीं वो तो स्कूल भीचने को तैयार होंगे ही लेकिन कोविट की खतनाक लहर जो देख चुका है जिसने अपनों को खोया है वो तो अब फूंफू कर ही कदम रखेगा ब्यूरो रिपोर्ट निज्वाल इंडिया हाला कि आज से कई राज्यों में कोरोना गाइडलाइन्स को देखते हुए स्कूल भी खोल दिये गए हैं पंजाब, हध्याना और रखन में स्कूल खोल दिये गए हैं वहीं यूपी की बात करें तो यूपी में 16 अगस से स्कूल खोलने की तैयारी की जा रही है लेकिन कोरोना की 30 लहर से पहले स्कूल खोलना कितना सही है इस रिपोर्ट में देखिए देश में कई राज्यों में लंबे समय के बाद प्राइवेट और सरकारी स्कूलों को खोल दिया गया स्कूलों में कोवेट प्रोचकॉल का पालन किया ज़ा रहा है साथी स्टूरेंट से लेकर टीचंग स्टाफ तक सभी मास्क पहने उए शोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते उवे भी दिखाई दिये आदेश के अनुसार स्कूलों को सैनिटाइस किया गया, साथ ही स्कूल में थर्वन स्क्रीनिंग और हैंट सैनिटाइसर करने के बाद ही क्लासेज में स्टूरेंट्स की एंट्री दी गई कोरोना महमारी के बाद से तमाम स्कूल कॉलेजों को सुरक्षा के लिहाद से बंद कर दिया गया है ऐसे में जो बच्चों की सिक्षा है वो लगातार प्रभावित हो रही है जो सरकार है अभी तक इस पर इस पस्ट नहीं हो पाई कि बच्चों के स्कूलों को खोला जाना चाहिए या नहीं ऐसे में जो बच्चों के पैरेंट्स हैं वो हमारे साथ हैं इनसे हम पूछेंगे कि जिस तरह से आने वाली कोरोना की तीसरी लहर सर पर खड़ी है इस लिहाद से स्कूलों को खोला जाना चाहिए या नहीं क्या नाम है आपका इम्रान खान यह बताईए इम्रान जी जिस तरह से कोविड चल रहा है ऐसे में बच्चों के स्कूलों को खोला जाना चाहिए या नहीं देखें यह जो आपका क्वेस्टन है बड़ा ही आज के डेट में यह कंप्लिकेटेड है एक लाइन में इसके इसका तो हो नहीं सकता की खोला जाए कि ना खोला जाए लेकिन हाए बात ही है कि इसमें दो लोग हैं दो पार्टियां एक तरह से एक तो हमारे मेडिकल एकॉलें पार्इस कर रहा हैं कि थीरी लहर जो है हमारी एक डिसिप्लिनरी एक्षन या डिसिप्लिनरी वे में बैठेगा नहीं जाकर के क्लासरूम में वैसे बढ़ा ही बड़ा मुश्किल है तो हम लोग एक तरीके से बड़े ही एक बुरे उसमें फसे हुए हैं दोनों तरफ दोनों चीए एक तरफ हमारे बच्चे के सेक्योर्टी और उसके हेल्थ को लेकर कि भी हमें कॉंसियस रहना है कि कहीं उसको इस तरह की कोई परिसानी ना हो जाए दूसरी तरफ उसका एजूकेशन भी वह बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे लाइफ में तो अब देखना इसमें यह है अब गवर्मेंट जैसा बेहतर स अगर खोल दिये जाए इसकूल तो इसमें कोई बुराई नहीं है हाँ यह है कि उसमें सारी चीज़ें जो है टेस्ट वगरा पहले करवा लिए जाए सारी जो इनके एंप्लाइज है जो एंप्लाइज आ रहे हैं इसकूल में चाहिए वो टीचर्स हो या फोर्थ ग्रेट के एंप्लाइज हो जब वो इसकूल में तो उनका कुरोना टेस्ट जो भी निगेटिव हो और उनका वैक्सिनेशन हो उसके बाद जो है खोले जाए और बच्चों को अब तो उसमें सर पर यह पड़ी है मुसीबत तो देखा जाए पंजाब के स्कूलों में प्री प्राइमरी पर ही चले की हाला कि बच्चों को स्कूल भेजने के लिए माता-पिता की लिखित सैमती जरूरी है बता देंगे पंजाब में राज्य सरकार ने दस्वी से लेकर बारवी कक्षा तक के स्टूरेंट्स के लिए 26 जुलाई से ही स्कूल खुल दिये थे जब स्कूल बन थे तो समझ में कुछ आता है ता सर बिना समझ है फिर पेपर में भी जितकर आती है अब सर समझाएंगे सर तो फिर पेपर में भी हम कर पाएंगा ऐसा लग रहा था कि मितलब की इस पार नहीं हो पाएगा बस थोड़ा ऐसा लग रहा था ता 12 भी ऐसी कि ऑनलाइन समझ में नहीं आता कुछ चीज है वह अब थोड़ा यह सा लग रहा है कि स्कूल में डाउट के लिए रसोंगे और जो हमारे एक्जाम होंगे मुस्मों कोई परिशानी नहीं आएगी 36 गर में भी दस्वी और बारवी कक्षाओं के लिए सरकारी और प्राइवेट स्कूल आज जयाने की दो अगस से 50 फीजदियों पस्तिति के साथ दोबारब खुल दी गए हैं साथ ही इस साल कोरोना संक्रमेंट की दूसी लहर के बीच मार्च में शुरू होने के बाद स्कूल और कॉलेजिस को फिर से बंद कर दिया था लेकिन एक बार फिर से दस्वी और बारवी की आफलाइन क्लासेश शुरू कर दी गई हैं 36 गड़ सरकार देकोश शर्तों के साथ कक्षा एक से पांच और आर्च के लिए स्कूलों को फिर से खुलने की अनुमती दी है लेकिन कक्षा 6, 7, 9 और 11 वी क्लासेश अभी शुरू नहीं की जाएंगी इसके अलावा जिन चात्र चात्राओं को कफ सर्दी बुखार की शिकायत होगी उन्हें कक्षा में शामिल होने की इजाज़त नहीं दी गई है में उत्राखंड में भी कक्षा 9, 12 से 12 तक के स्कूलों को 2 अगस से खुलने क्या देश दिये गए हैं जबकि कक्षा 6 से लेकार 8 वी के स्कूलों को 16 अगस को खुला जाएगा में जारकंड में भी 9, 12 से 12 तक के चात्रों के लिए स्कूलों को खुल दिया गया है ऐसा है सर्ड की पहले तो हमने सारे कमरे जो हैं उनकी साफ सपाई हुई है उनको सेनेटाइज किया गया है गेट पे उनकी थर्मल स्क्रीनिंग होगी सेनेटाइज किया जाएगा और मास्क में होना चाहिए हर बच्चा तीचर्स भी मास्क में होनी चाहिए जो नहीं पहन के आ व्यवस्ता की जई है उनके लिए पढ़ाई की फीच में कोई लंच नहीं होगा हूगा और सोशल डिस्टैंसिंग के हिसाब से प्रॉपर बिठाया जाएगा उनको अपना डर्ड निकालना चाहिए उनको अपना डर्ड निकालना चाहिए भेजना चाहिए बच्चे को लेकिन हम किसी भी बच्चे को बादे नहीं कर सकते आने के लिए उने अभी भाब को को बलती हमें सहमती पत्र देना होगा पहले कि हम अपने बच्चों को भेजने के लिए इच्छुक हैं उनको बताया जाएगा कि प्रॉपर सोशल डिस्टेंसीं से बच्चों को बिठाया जा रहा है और अगर फिर भी नहीं भेजना चाहेंगे तो उनकी वह व्यवस्तात है यह ओनलाइन वाही से दरसल कोरोना संबंदेद गाइडलाइन्स के अनुसार स्कूलों का सैनिटाइजेशन किया गया है भी टीचर्स और स्टूरेंट्स के लिए मास्क लगाना भी अनिवार रहे है बता दें कि कोविड-19 महामारी की वच्छा से स्कूल पिछले लंबे समय से बन थे अब स्कूल साएक शिक्षन संस्थानों को खुलने के तयारी करने के निदेश दे दिये गए हैं अगस्त में यूपी में स्कूल खुले जा सकते और अभी तक जालथ तरे राज्जों में ऑनलाइन कख्षाय जारी थी लेकिन संकरमण घटने के साथ ही राजजों हने स्कूल का कदम उठा दिया है इन आठ राज्जों में खुल चुके हैं स्कूल महराज्ट यहां 15 जुलाई से उन इलाखों में कख्षा आठ से बार्वी तक के स्कूल खुल दिये गए जहां संक्रमण के नए मामले नहीं आ रहे हैं 23 जुलाई से 6 से कक्षा आठ के बच्चों के लिए स्कूल खुल गया और इससे पहरे 16 जुलाई से नौवी से बार्वी तक के लिए अधी शम्ता के साथ कक्षाएं खुल दिगई जबकी 15 जुलाई को कॉलेज खुले गए थे पुर्डुचेरी कक्षा नौस से बार्वे तक के कक्षाएं 16 जुलाई से खुल दी गई, कॉलेज और विश्विद्याले भी खुल गए, हालाकि जाना अनिवारे नहीं है पुरी सा, कक्षा 10 और 12 के लिए बीटे सुमवार को 3 महीने बाद स्कूल खुल दिये गई, गांटेंडमिन जोन के बाहर के स्कूल खीः खुले जाएंगे पंचब यहां कक्षा 10, 11 और 12 के लिए बीटे सुमवार से कक्षाएं खुल दी गई है मद्रप्रदेश, बीते सोंवार को यहां बारवी कक्षा के लिए स्कूल खुल दिये गए हाला कि नीजी स्कूल पांच अगस तक ओफलाइन कक्षा खुलेंगे बिहार, बारज जुलाई से यहां कक्षा ग्यारवी और बारवी की कक्षाओं से लेका कॉलेज और विश्वविद्यालों को भी खुल दिया गया है और यह आदी शमता के साथ चलेंगे कि प्योर डिपोर्ट न्यूज्वर्ल इंडिया देश में अर्थविवस्ता और शिक्षा दो ऐसे महतुपूर्ट सेक्टर हैं जिसे कोरोन संकट का सबसे ज्यादा डंश जीलना पड़ा है हाला समाने होने पर अर्थविवस्ता जहां पत्वी पर लोटने लगी थी वहिए स्कूल कॉलिज खुलने से भी ऐसा लग रहा था कि शिक्षा विवस्ता फिर से मुझबूर ती लेकिन संकट अभी पूई तरह से चला भी नहीं था कि कोरोना की दूसी लहर ने फिर से चिंता की लकीरे खीच दी थी और दूसी लहर के बाद एक बार जहां फिर से स्कूल खूलने पर विचार किया जा रहा है तो ऐसे में कोरोना की तीसी लहर भी हमारे सामने खड़ी है देश में कोरोना की दूसी लहर को देखते हुए कई राज्यों और जिलों में दुबारा लॉक्टाउन लगा दिया गया था और करीब 18 महीने हो चले हैं जब से स्कूल बंद हैं हाला की बच्चों की सेहत को प्रात्मिक्ता देते हुए राज्य सरकारों का ये कदम स्वागत योके है लेकिन इस लॉक्टाउन से आर्थिक शेत्र की तरह सिक्षा में भी अमीर और गरीब की खाई चोड़ी होती चली गई है नई टेकनलोजी से योक्त मजबूत आर्थिक स्थी वाले परिवारों की बच्चों को जहां लॉट्टाउन में ऑनलाइन क्लासिस आसानी सो ख़ुड हो रही हैं और वैसे तो सकानने सब चीज़ खुल दी हैं लेकिन कॉलेज और स्कुल्स भी नहीं खुले आपको ओनलाइन पढ़ने में क्या दिक्कत आती थी ओनलाइन पढ़ने में दिक्कत आती है चोड़ी से मोबाल में पूर इसकी नहीं रिख़ाती और गाहों में नेटवर्क भी आत कम आए वाले कई ऐसे परिवार हैं जहां एंड्रॉइट पून की कमी की वच्छा से बच्चे ऑनलाइन क्लासिस करने से बंचित रह गए और पूरी लॉक्टाउन के दौरान उनकी पढ़ाई छुट गई आर्थिक स्तिती कमजोर होने के बाव जो शिक्षा के महत्व को प् पड़ा है दरसल एक तरह जहां लॉक्टाउन से स्कूल बंद थे तो वहीं धारा 370 के हटने के बाद पूरे राच्चे में केवल पूजी के संचालन ने मुबाइल नेट्वर की रफ्तार पर भी प्रेक लगा रखा था वई नाम सरोब ग्रामीन शेत्रों की बात तुदू अच्छी आर्थे के स्थिति वाले परिपारों और शेहरी शेत्रों के बच्चों को भी और्लाइन क्लास करने में कर्थाईयों का सामदा करना पड़ा था कोरोना महमारी के चलते हैं पूरे 11 महीने से ज्यादा स्कूलों में ताले देखने को मिले हैं बच्चों की पढ़ाई अस्तव्यस्त हो गई है उन्होंने जो कोच स्कूलों में सीखा था वो भी वो भी बैटे हैं अब जब की धीरे धीरे स्कूल खुलने शुरू हो गए हैं तो भावकों के साथ साथ बच्चों में भी एक नई खुशी और उमंग देखने के लिए मिल रही है परहाल कोरोना संकट के समय सरकार द्वारा की जा रहे प्रयासों से लोगों को राहत तो मिली है लेकिन जिस प्रकार से शुक्षा विवस्तात चौपट हो गई है उसकी भरपाई के लिए सभी को आगे आने की जरूरत है शिक्षा विवाग जहां अपने इस तर पे प्रयास कर रहा है वहीं अभिभावक और समाज को बेज दिशा में सोचने और बहतर कदम उठाने की जरूरत है ऑनलाइन के साथ साथ कुरोना के सभी नियमों का पालन करते हुए सामदाय कक्षाओं के संचालन करने की दियावशकता है ताकि बच्चों की रुके कोई शिक्षा निर्बात कती से चलती रहे क्योंकि इस प्रकार किसी नए सुझाबों पर यदी अमल नहीं किया गया तो आने वाले समय में बच्चों की पढ़ाई को जारी रखपाना मुश्किल हो सकता है और जिस तरह से कुरोना की तीसी लहर के आश्रका जिताई जा रही है ऐसे में शिक्षा पर फिर से खक्रे के बादल मंत्रा आने लगे है और अगर फिर से लॉक्टाउन लगेगा तो शिक्षा विवस्ता पर प्रहन लगना निशिन्थ है जरूरत है ओनलाइन क्लासेस के विकल्पों को जूनने की ताकि जुबार कोई भी बच्चा ओन की कमी की वज़ा से शिक्षा जैसी बुन्यादिया विश्रक्ताओं से वंचितना रह जाए जोर्ड रिपोर्ट नीश वर्ल इंडिया चार के चक्रिव में आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहें नीश वर्ल इंडिया